सभी श्रोताओं को सुबह का नमस्कार और दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे महान संत गुरु रविदास महाराज जी की एक महत्वपूर्ण शिक्षा के बारे में। हर व्यक्ति के प्रति दयालु बने। गुरु रविदास जी का जीवन और उनकी शिक्षाएं हमें मानवता, प्रेम और दया का मार्ग दिखाती हैं। गुरु रविदास जी का मानना था कि हर व्यक्ति अपने जीवन में किसी न किसी संघर्ष से गुजर रहा होता है। जीवन में कठिनाइयां और समस्याएं सभी के हिस्से में आती हैं। उन्होंने कहा, हमें दूसरों के प्रति सहानुभूति और दया का भाव रखना चाहिए, क्योंकि हम ये नहीं जानते कि कोई व्यक्ति किस संघर्ष से जूझ रहा है। दयालुता का मतलब केवल दूसरों की मदद करना ही नहीं, बल्कि उनके प्रति विनम्र और समझदारी का भाव रखना भी है। जब हम दूसरों के प्रति दयालु होते हैं तो हम एक बेहतर समाज का निर्माण करते हैं। गुरु रविदास जी ने सिखाया कि दयालुता से ही मनुष्य अपने भीतर की नकारात्मकता को खत्म कर सकता है। गुरु जी ने कहा था, मन चंगा तो कटौती में गंगा। इसका अर्थ है कि यदि हमारा मन और हृदय पवित्र और दयालु है तो हमारे आसपास की हर स्थान पवित्र हो जाता है। दया का भाव न केवल दूसरों के लिए फायदेमंद है, बल्कि यह हमारे भीतर शांति और संतोष भी लाता है। तो दोस्तों, आज से ये संकल्प लें कि हम दूसरों के प्रति दयालु बने, चाहे वह हमारा परिवार हो, मित्र हो या कोई अनजान व्यक्ति। हर किसी के साथ विनम्रता और सहानुभूति से पेश आए। अगर गुरु रविदास जी की ये शिक्षा प्रेरणादायक लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करें। कल सुबह फिर आपसे मिलूंगा ऐसे ही प्रेरणादायक वीडियो के साथ। तब तक जय गुरु रविदास जी महाराज, जय भीम। आपका दिन शुभ हो।